और अनुसुया जी के तीन पुत्र हुए दत्रा थे भगवान विश्नु का अवतार महराज शिव ने अवतार लिया दुर्भासा हुए ब्रह्मा जी ने अवतार लिया चंद्रमा रशी पैदा हुए है इसे चंद्रवंस भी कहा जाता है चंद्रवंस में नहुस ऐसे राजा हुए जिन्हें पत्नी के कारण गधा बनना पड़ा महराज कभी कभी कोई बात बतानी भी नहीं चाहिए साइद अपनी पत्नी को अपने मन की बात नहुस नहीं बताते तो गधा नहीं बनते जीवन में इसी बन्स में आयाती हुए आयाती के दो राणियां थी देवियानी सर्मिष्ठा देवियानी ब्रहंबड पुत्री है सर्मिष्ठा विस्परवाह के कन्या है पांच पुत्र हुए हैं दोनों से जिन में यदू नाम का पुत्र प्रशिद हुआ जिसके नाम पर यादव कहलाए पुरू नाम का पुत्र दूसरा था उसके नाम पर पुरुवन से चला है यदू के नाम पर यदवन से चला है इसी बंस में महाराज दुसियंत हुए जिनकी रानी का नाम शकुंतला था जो कड़ रिशी की पुत्री थी जिनके एक महान सुन्दर बालक का जनम हुआ जिसका नाम उन्होंने भरत रखा और उसी भरत के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा उन्हीं महाराज के हस्तन हुए जिनके नाम पर हस्तना प्रवसा हस्तन के कुरु हुए जिनके नाम पर कुरुछेत प्रवसा इसी बंस में महाराज सांतन हुए हैं जिन्होंने स्वेम गंगा से विभा किया है महराज सांतनु और उनी सांतनु के भीश्म जैसे पुत्र गंगा से हुए चित्रांगत भी चित्रवीर जैसे पुत्र सत्यवती से हुए इनको मृत्यु प्राप कहोने के बाद अंबा अंबा लिका से महराज पांडू और महराज धर्ष्ट राज विदुर जैसे अफ्तार हुए इस यद्वन्स के दरपण में जिस समय भगवान श्री राप लक्षमर इन चारो भाईयों का बटवारा हुआ तो यह जो मतुरा थी इसका नाम घरत नगरी था यहां का जो राजा था राक्षस मातुर था और भगवान स्री राम के सरसे छोटे भाई सत्रुधन ने उस मातुर राक्षस को मारा क्यों बटवारे में उनके हिस्सा में आ गई है और मातुर के नाम पर ही इस नगरी का नाम मतुरा रख दिया जहांके सक्त्रुधन राजा जए राम जी के छोटे भाई थे महराज मतुरा में बड़ी ही भावात्मक राजा थे जिनका नाम था आहुक और महराज आहुक के दो पुत्र हैं उगुर्शेन और देबक देबक के छे बेटिया हुई और आहुक जो थे उनके दो पुत्र फिर से बता रहा हुँ उगुर्शेन और देबक देबक के छे बेटी हुई जिनमें सबसे छोटी बेटी का नाम देबकी है जिसकी कोक से भगवान कृष्ण स्वेम आई और जो महराज गुर्शेन हैं उनकी देबी का नाम है पबन रेखा और मैंने बताया कि भगवान सबसुख किसी को नहीं देता कोई तन दुखी, कोई मन दुखी कोई बियोपारी से दुखी, कोई घरवारी से दुखी, कोई साली से दुखी, कोई ससुरारी से दुखी महराज हर इंसान दुखत के कारण जिन्दगी जी रहा है शुकुदेव जी कहते हैं हे महराज परिक्षत मतुरा बड़ा आनंदमई जीवन जी रहे हैं सभी राजा को दुखे कई बात का है कि वस उनके जीवन में किसी वालक का उतार नहीं हुआ एक कीरतन है भुरंदावन में हुकुम चले बर्शाने बाली का मेरे स्याम दिवाना है राधारानी का भुरंदावन में हुकुम चले बर्शाने बाली का भुरंदावन में हुकुम चले बर्शाने बाली का मेरे स्याम दिवाना है रिस रहा देरानी का कर दो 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 राज राधे का चलता, जौम के हरचपे पर, राज राधे का चलता चारो तरब ये दंका बजिता, और सुवानी दुलारी का मेरा शाम दिवाना है और राधा राणी का मेरा शाम दिवाना है और सरा धरानी का गंदावक में हुकम चले बर साने वाली का मेरा श्याम दिवाना है वसरा देराने का कभी गो कुल में देखा, कभी मदवन में देखा कभी गो कुल में देखा, कभी मदवन में देखा कभी पन घट पे देखा, कभी अम ना पे देखा मान सकल के लखदाता है, मान सकल के लखदाता है मेरा श्याम दिवाना है, पुरा धारानी पे